नमस्कार, स्वागत है साहित्यिक झरोखा चैनल पर। हम कर रहे हैं जयशंकर प्रसाद की रचना कामायनी का लज्जा सर्ग। लज्जा जो कि मनोभाव है और श्रद्धा के मन में ये भाव उत्पन्न हुआ है क्योंकि वो किससे प्रेम करने लगी है, मनु से प्रेम करने लगी है। इसी कारण यहाँ पर श्रद्धा अपने मनोभाव जो लज्जा है उसके बारे में अभिव्यक्ति कर रही है कि लज्जा का मन में आना और इसके साथ साथ उसके जीवन में क्या परिवर्तन हुआ वो यहाँ पर अभिव्यक्ति की गई है। तो आइए देखते हैं क्या कहती हैं। वरदान सदृश हो डाल रही नीली किरणों से बुना हुआ। वरदान सदृश यानी समान डाल रही हो, क्या? नीली किरणों से जो बना हुआ है। नीली किरणों से बना हुआ से तात्पर्य यहाँ पर क्या है, नीले धागों से बुना हुआ कोई वस्त्र। और वो वस्त्र कैसा है, यह अंचल कितना हल्का सा। और ये जो नीली किरणों से बना हुआ वस्त्र है, देखिए नीला रंग प्रेम का प्रतीक माना गया है और प्रेम भाव की अभिव्यक्ति में नीले रंग का अन्य जो लेखक हैं उन्होंने भी अभिव्यक्ति की है। तो यहाँ पर नीली किरणों से बना हुआ जो आंचल है वो बहुत ही हल्का है। कितने सौरभ से सना हुआ, सौरभ यानी सुगंध से सना हुआ है, यानी सुगंध में लिप्त है, अर्थात उसमें बहुत ज़्यादा जो सुगंध है वो आ रही है या खुशबू आ रही है। कहने का भाव क्या है कि लज्जा ने श्रद्धा के मन पर मोह और आसक्ति का जो आंचल है वो डाल दिया है या पर्दा डाल दिया है और ये आंचल हल्का है जो उसके लिए बोझ नहीं लग रहा उसे, बल्कि वो सुगंध से परिपूर्ण है, उसे उसमें एक अलग ही खुशबू, अलग ही सुगंध आ रही है। तो इससे क्या स्पष्ट होता है कि श्रद्धा के मन में मनु के प्रति प्रेम भाव की उत्पत्ति हो चुकी है और ये उसे वरदान प्रतीत हो रहा है। जो प्रेम का आंचल कह सकते हैं या जो नई अनुभूति उसे हो रही है वो उसे वरदान के सदृश, वरदान के समान मानती है। तो यहाँ पर लज्जा नामक मनोभाव की नारी हृदय में प्रेम वासना के उत्पन्न करने का जो क्षण है या समय है उसका चित्रण यहाँ पर किया गया है। इसके साथ साथ उपमा अलंकार का सुंदर प्रयोग यहाँ पर किया गया है। माधुर्य गुण और श्रृंगार रस है, ये आप ध्यान में रखें। सब अंग मोम से बनते हैं, कोमलता में बल खाती हूँ। कि सारे अंग शरीर का जो संपूर्ण शरीर है उसके जो अंग है वो मोम जैसे बन गए हैं, अर्थात कोमल हो गए हैं। और इसी कोमलता के कारण बल खाती हूँ, अर्थात उसका शरीर जैसे एक मान लीजिए कोई मोम की बनी हुई मोमबत्ती है, वो जब तक उसमें अकड़न है वो सीधी रहेगी, कठोर रहेगी, लेकिन जब मोम में कोमलता आ जाएगी तो वो क्या है, अपना आकार बदल लेगी। वैसे ये कहती है कि मैं उस कोमलता के कारण बल खा रही हूँ, अर्थात मेरा जो शरीर है, मेरा जो देह है, मैं सिमट रही सी अपने में, और मैं अपने आप में जैसे सिमट रही हूँ, एकत्रित हो रही हूँ, इकट्ठी हो रही हूँ, परिहास गीत सुन पाती हूँ। अर्थात अपने आप में ही सिमट रही हूँ, अपने, अपनी ओर ही आकर्षित हो रही हूँ। परिहास यानी हँसी मजाक और गीत, गीतों को सुन पा रही हूँ। उसे ये अनुभव होता है क्या, जैसे मानो कोई मुझसे हँसी मजाक कर रहा है या कोई मुझे लक्षित करके क्या कर रहा है, गीत गा रहा है, और वो उन गीतों का मुख्य केंद्र बिंदु कौन है, स्वयं श्रद्धा है। ऐसा उसे अनुभव होता है। तो यहाँ पर कहने का भाव क्या है कि लज्जा के आने से वो सिमट गई है। सिमट गई से तात्पर्य क्या है कि उसका स्वभाव संकोच वाला हो गया है, संकोची हो गई है, शर्माने लगी है, इसी कारण वो अपने आप में सिमटती जा रही है। प्रतिक्षण उसे परिहास यानी हँसी मजाक और अलग-अलग तरह के गीत सुनाई दे रहे हैं और उन गीतों का केंद्र कौन है, स्वयं श्रद्धा है। तो यहाँ पर अपने मनोभावों की अभिव्यक्ति किसके द्वारा की गई है, श्रद्धा के द्वारा की गई है। इसमें अगर हम विशेष की बात करें तो विशेष में अगर सबसे पहले हम भाव पक्ष की बात करते हैं तो यहाँ पर हम देख रहे हैं कि देखिए एक मनोवैज्ञानिक सच्चाई है कि जब किसी युवती के मन में लज्जा नामक मनोभाव उत्पन्न होता है तो उसका शरीर और ज़्यादा कोमल, लचीला या संकोचपूर्ण उसका स्वभाव हो जाता है। यहाँ पर उपमा अलंकार का सुंदर प्रयोग हुआ है। भाषा कैसी है, सहज है, सरल है, गीतात्मकता है, मधुर मधुर मधुरता है इसमें, इसलिए कौन सा गुण है, माधुर्य गुण है, और रस कौन सा है, श्रृंगार है। आगे वो क्या कहती हैं, स्मित बन जाती है तरल हँसी, नयनों में भरकर बांकपना, प्रत्यक्ष देखती हूँ सब जो वह बन जाता है सपना। यहाँ पर क्या कह रही हैं, स्मित, स्मित से तात्पर्य क्या है, मंद मंद मुस्कान या मंद हँसी बन जाती है, तरल, तरल यानी खिलखिलाहट वाली हँसी। ये परिवर्तन उसमें आया है, उसके स्वभाव में आया है कि जो तरल हँसी है, जो खिलखिलाहट वाली हँसी है, वो कैसी हो गई, मंद मुस्कान में बदल गई। नयनों में भरकर बांकपना, बांकपन यानी तिरछापन। अब वो अपने नेत्रों को ऊपर उठाकर, पलकों को उठाकर सामने नहीं देखती, बल्कि जिसको भी देखती है अपनी नजरें झुकाकर और तिरछेपन से किसी को देखने का काम करती है। प्रत्यक्ष देखती हूँ सब, प्रत्यक्ष यानी सामने जो मैं देखती हूँ सब कुछ, जो वह बन जाता है सपना। तो वो किसमें परिवर्तित हो जाता है कि वो सब उसे एक सपने के समान लगता है। यानी आसपास जो भी घटनाएँ घटित होती है वो उसके लिए कैसी घटनाएँ हैं, जैसे कोई सपना देख रही हो।
मेरे सपनों में कलरव का संसार आँख जब खोल रहा, अनुराग समीरों पर तिरता था, इतराता सा डोल रहा। मेरे सपनों में कलरव क्या होता है? जब पक्षी सुबह होती है, पक्षी मधुर ध्वनि में शोर करने लगते हैं या मधुर ध्वनि में कलरव करने लगते हैं तो कहती है कि मेरे सपनों में कलरव का संसार, यानी मधुर ध्वनियों का जो संसार है, मधुर स्वर लहरियाँ चारों ओर गूंज रही है। संसार आँख जब खोल रहा, संसार जब सुबह उठकर आँख खोलता है या जब प्रातः समय होता है, ऐसे में श्रद्धा को ऐसे लगता है कि चारों ओर मधुर स्वर लहरी गूंज रही है। अनुराग समीरों पर तिरता, अनुराग अनुराग समीर क्या है? प्रेम रूपी वायु। समीर क्या होता है? वायु। अनुराग यानी प्रेम। अनुराग प्रेम रूपी वायु पर वायु पर तिरता था, इतराता सा डोल रहा। तो यहाँ पर वो क्या कहना चाहती है कि उसके हृदय में जो प्रेम का भाव है, वो भाव मंद वायु से या उस वातावरण में इस प्रकार का छा जाता है वो या वो वातावरण उसे इस प्रकार का अनुभव होता है कि जैसे प्रेम रूपी वायु पर क्या हो रहा है, उसके जो मनोभाव हैं वो इतराते हुए से डोल रहे हैं। तो यहाँ पर कहने का भाव क्या है कि अब उसकी जो प्रातः का समय है वो भी उसके लिए कैसा है, जब संसार आँखें खोलता है यानी सुबह होती है और सुबह की बेला में जब पक्षी कलरव करते हैं, मधुर ध्वनि में स्वर उत्पन्न करते हैं या मधुर ध्वनियाँ उत्पन्न करते हैं, तो उसे लगता है कि मेरे सपनों का ये जो, ये सब ध्वनियाँ क्या है, ये मेरे सपनों की ध्वनियाँ हैं और ये ध्वनियाँ प्रेम के वायु पर तैरती हुई चारों ओर इतराती हुई ढोल डोल रही है। अर्थात यहाँ पर देखिए प्रातः का मतलब क्या है, या संसार जब आँख खोल रहा है तो आशा से आशा जीवन में भर जाती है, आशा से उसका जीवन सरोबार हो जाता है, निराशा की समाप्ति और एक नई सुबह, एक नई नई सवेर जिसका अनुभव वो किसके कारण कर रही है, उसके मन में जब लज्जा नामक भाव उत्पन्न हो गया है तो वो कुछ इसी प्रकार का अनुभव कर रही है। तो यहाँ पर श्रद्धा अपने मनोभावों की अभिव्यक्ति कर रही है कि लज्जा के आने से उसके स्वभाव में क्या परिवर्तन हुआ है। आगे वो क्या कहती हैं, अभिलाषा अपने यौवन में उठती उस सुख के स्वागत को जीवन भर के बल वैभव से सत्कृत करती करती दूरागत को। किसका संबोधन है? लज्जा को संबोधित कर रही हैं और वो क्या कहती है, अभिलाषा। अभिलाषा यानी इच्छा।
अपने यौवन में उठती उस सुख के स्वागत को, सुख के स्वागत को। यहाँ पर वो क्या कहती हैं कि उसके मन में जब लज्जा का भाव उत्पन्न हो गया है तो उसके मन में अपने प्रियतम कि कौन है यहाँ सुख का स्वागत कैसे? अपने प्रिय का स्वागत, अपने प्रेम का स्वागत, ये उसकी अभिलाषा उसकी युवावस्था में उसके मन में उत्पन्न हो रही है। अभिलाषा उसके यौवन में उठ रही है उस सुख के स्वागत को, यानी उस प्रेम के क्षण का स्वागत करने के लिए जीवन भर के बल वैभव से सत्कृत करती दूरागत। दूरागत कौन होता है? दूर से आए हुए। दूर से आए हुए यहाँ पर कौन है? जो नायक है, और नायक हम जानते हैं कौन है? मनु है। तो कहती है कि मैं दूर से सत्कृत सत्कार करती हूँ अपने जीवन के संपूर्ण बल बल और वैभव से मैं उस दूर से आए हुए मेहमान जो कि मनु है उसका आगे बढ़कर सत्कार करती हूँ, स्वागत करती हूँ। और ये किस कारण सत्कार कर रही हैं? मनु के साथ अपना दाम्पत्य जीवन शुरू करने के लिए श्रद्धा ललायित है और वो उसको प्राप्त करना चाहती है। तो यहाँ पर अगर हम देखें, देखिए बल वैभव, तो यहाँ कौन सा अलंकार आ रहा है? अनुप्रास अलंकार का सुंदर और स्वाभाविक प्रयोग यहाँ पर किया गया है। किरणों का रज्जु समेट लिया जिसका अवलंबन ले चढ़ती, रस के निर्झर में धंसकर मैं आनंद शिखर के प्रति बढ़ती। यहाँ पर वो क्या कहती है? किरणों का रज्जु समेट लिया, रज्जु रज्जु क्या होता है? रस्सी। किरणों की रस्सी को समेट लिया है जिसका अवलंब यानी सहारा लेकर मैं क्या कर रही थी? लेकर चढ़ रही थी। किस ओर? अपने प्रियतम की ओर। देखिए लज्जा को संबोधित कर रही है। लज्जा के आने से पहले जो श्रद्धा है वो बेबाक थी, अपनी सारी मन की अभिव्यक्ति, अपने जीवन के जो संघर्ष के पल थे, जीवन में जो निराशा के क्षण थे, उन सब क्षणों में मनु के साथ उसने बातचीत करी। लेकिन अब लज्जा का भाव जब उसे उसके मन में आ गया है तो उसे लगता है कि ये जो किरणों की रस्सी को समेट लिया है और ये रस्सी क्या थी? उसके लिए सहारा थी। किस चीज़ का? आनंद का। आनंद किसके साथ? मनु के साथ। और इसी आनंद की रस्सी को पकड़कर वो किसकी ओर बढ़ रही थी? मनु की ओर बढ़ना चाह रही थी। लेकिन जब से लज्जा का भाव उसके मन में आया है तो वो किरणों की जो रस्सी है वो सिमट गई है। अर्थात लज्जा के कारण श्रद्धा संकोच स्वभाव की हो गई है, उसके मन में संकोच आ गया है, लज्जा आ गई है, शर्म का भाव आ गया है।
रस के निर्झर में धंसकर मैं आनंद शिखर के प्रति बढ़ती। और अगर लज्जा का भाव नहीं आता तो वो क्या कहती है कि मैं रस के निर्झर निर्झर यानी झरने में धंस कर, डूब कर आनंद का शिखर, आनंद का शिखर यानी प्रेम की पूर्णता में मैं खो जाती या उसके प्रति बढ़ जाती। तो यहाँ पर वो क्या कहती हैं कि अगर ये भाव मेरे मन में नहीं आता तो वो जल्द से जल्द मनु को प्राप्त कर लेती और उसके साथ आनंद के संसार में प्रवेश करती या उस आनंद शिखर की वो प्राप्ति करना चाहती है, पहुँचना चाहती है। लेकिन जब नारी के मन में संकोच का भाव पैदा हो जाता है तो वो इस आनंद की प्राप्ति नहीं कर पाती या उसके, उसका जो मन है लज्जा से भर जाता है तो वो संकोची स्वभाव की हो जाती है। तो यहाँ पर अपनी इसी स्थिति का वो लज्जा स्थिति के बारे में वो लज्जा को अवगत करवा रही है, क्योंकि लज्जा का यहाँ मानवीकरण किया गया है तो लज्जा के सामने वो ये बात स्पष्ट कर रही है। तो यहाँ पर कवि ने श्रद्धा की उत्सुकता का, उसके हर्ष का, उसकी रति आदि जो संचारी भाव है, उनका सुंदर वर्णन किया है। संपूर्ण पद में अगर हम देखें तो सांगरूपक अलंकार का प्रयोग किया गया है। इसके साथ साथ रस रस का जो शिखर है, यहाँ पर अगर हम देखें तो कौन सा है? श्लेष अलंकार है। रस शिखर में कौन सा अलंकार बन रहा है? श्लेष अलंकार बन रहा है, रस या आनंद शिखर। उसके बाद भाषा की बात करें तो सहज है, मधुर है, सरल भाषा है, माधुर्य गुण और श्रृंगार रस का सुंदर प्रयोग यहाँ पर कवि ने किया है। आगे क्या कहती हैं? छूने में हिचक, देखने में पलके आंखों पर झुकती हैं, कलरव परिहास भरी गूंजे अधरों तक सहसा रुकती हैं। देखिए, एक समय था जब श्रद्धा मनु से सभी प्रकार की आशा निराशा की, अपने जीवन की व्यथाओं की बातें आराम से आसानी से कर लेती थी, लेकिन अब ऐसा नहीं है। वो संबोधन कर रही हैं किसको? लज्जा को। हे अज्ञात छाया मूर्ति कहकर वो संबोधन कर रही हैं और वो कहती हैं कि तुमने मुझे बड़ी विचित्र स्थिति में पहुंचा दिया है। क्यों? क्योंकि अब मुझे छूने में हिचक होती है, पहले नहीं होती थी। स्वतंत्रता पूर्वक वो अपने प्रियतम या मनु को छू लेती थी, लेकिन अब उसे छूने में उसे हिचक होती है, यानी संकोच होता है। जब देखने का प्रयास करती है तो पलकें आंखों पर झुक जाती है, अर्थात वो उसे आंखें खोलकर या सामने अपनी पलकें उठाकर देख भी नहीं सकती, क्योंकि ऐसा होने पर उसकी पलकें स्वयं ही झुक जाती हैं। देखिए, यहाँ पर मनु का स्पर्श उसे सुखदाई जान पड़ता है, लेकिन अब वो उसे आसानी से छू नहीं पाती। क्यों? क्योंकि उसके मन में लज्जा का भाव आ गया है। कलरव परिहास भरी गूंजें, कलरव यानी शोर करती हुई, परिहास हंसी मजाक से भरी हुई जो गूंजें थी, जो गुंजन था, जो उसकी स्वच्छंद हंसी थी, एक दूसरे से हँसी मज़ाक की जो ध्वनियाँ उत्पन्न होती थी, अब अधरों तक सहसा रुकती है। अब वो उसके होठों पर आकर अचानक से रुक जाती है। अब वो ऐसा नहीं कर सकती। क्यों नहीं? क्योंकि अब जैसा कि बता रही हूँ मैं कि अब क्या हो गया है, लज्जा का भाव उसके मन में आ गया है। अब अपने प्रियतम के साथ ना तो वो खुलकर हँसी मज़ाक कर सकती है, ना ही अपने मन की जो बातें हैं वो उससे कर सकती है। वो बातें, वो हँसी, वो मज़ाक, वो परिहास होठों पर आकर रुक जाता है। तो यहाँ पर श्रद्धा के हर्ष और रति भाव को बड़ी सुंदर तरीके से दिखाया है। साथ में उसके मन में उत्सुकता का भी भाव है। किसके प्रति? अपने प्रियतम के प्रति। संकेत कर रही रोमाली चुपचाप बरज, बरजती खड़ी रही। भाषा बन बोहों की काली रेखा सी भ्रम में पड़ी रही। रोमाली यानी जो रोए होते हैं, वो क्या संकेत करते हैं? उसकी जो रोमावली है या जो उसके रोए हैं शरीर के, तन के, वो पुलकित हो जाती हैं और मुझे क्या करती हैं? संकेत करती हैं किस ओर? मेरे मन के, मन में जो प्रेम का भाव आता है उसको रोकने का संकेत करती है। ऐसे लगता है कि वो रोमावली मानो प्रेम के मार्ग में बाधा उपस्थित कर रही हो। इसके साथ साथ चुपचाप चुपचाप यानी बिना कुछ बोले बरजती है बरजती है यानी रोकती है, खड़ी रही, खड़ी रहकर मुझे चुपचाप रोकने का प्रयास करती है कि मैं इस प्रेम पथ पर आगे ना बढ़ूं। भाषा बन बोहों की काली रेखाएँ और भाषा का रूप लेकर जो बोहें हैं उनकी काली रेखा यानी आँखों के ऊपर जो बोहें हैं वो काली रेखा के समान हैं। वो काली रेखा चुपचाप खड़ी, काली रेखा सी भ्रम में पड़ी रही। चुपचाप खड़ी हुई रोमावली के काले अक्षरों के समान रूप धारण कर लेती है, यानी वो काली रेखा क्या बन जाती है, काले अक्षर बन जाते हैं, जिसे कवि भ्रम की संज्ञा देते हैं। भ्रम में पड़ी रही यानी भ्रम की संज्ञा देते हैं। इससे क्या है, भ्रम उत्पन्न होता है। यहाँ पर नायिका के समान, एक सामान्य नायिका के समान श्रद्धा के भावों की अभिव्यक्ति हुई है कि प्रेम की स्थिति में उसकी अपनी बोहों का संचालन करके अपने मनोगत भावों को वो व्यक्त करना चाहती हैं, लेकिन ये बोहें उसके मन में क्या उत्पन्न करती हैं, भ्रम उत्पन्न करती हैं। काली रेखा, जो बोहों की काली रेखा है, ये क्या उत्पन्न कर रही हैं, भ्रम उत्पन्न कर रही हैं, जिससे वो अपने मनोभावों को अपने प्रियतम मनु तक नहीं पहुँचा सकती। तो यहाँ किस स्थिति का वर्णन किया गया है, जब लज्जा के कारण श्रद्धा अपने भावों की अभिव्यक्ति खुलकर नहीं कर पाती। उल्लास, रति, हर्ष आदि सुंदर भावों की यहाँ पर अभिव्यंजना की गई है। तुम कौन हृदय की परवशता, सारी स्वतंत्रता छीन रही, स्वच्छंद सुमन जो खिल, खिले रहे, जीवन बन से ही बीन रही। यहाँ पर वो संबोधित कर रहे हैं कि तुम कौन हो, किसको? लज्जा को। तुम कौन हो? कहीं तुम हृदय की परवशता तो नहीं? परवशता यानी मजबूरी, कि कहीं तुम मजबूरी, पराधीनता, गुलामी, कि कहीं तुम मेरी पराधीनता तो नहीं, सारी जो स्वतंत्रता मुझसे छीन रही हो। यानी मैं अपने हृदय की कोई भी काम हृदय की इच्छा अनुसार नहीं कर पा रही हूँ, मेरी सारी स्वतंत्रता तुम्हारे कारण समाप्त हो रही है, क्योंकि मैं तुम्हारे वशीभूत हो गई हूँ। स्वच्छंद सुमन जो खिल, खिले रहे, स्वच्छंद यानी स्वतंत्र, सुमन यानी फूल खिले रहे। यहाँ पर वो क्या कहना चाहती हैं कि जो स्वतंत्रता के फूल हैं या स्वतंत्रता रूपी जो सुमन हैं, फूल हैं, जैसे खुलकर हंसना, प्रत्यक्ष देखना, अपनी अपनी बात स्पष्ट तौर पर कह देना, जीवन वन से ही बीन रही, तुम मेरे जीवन रूपी वन से या जीवन रूपी बगिया से तुम उनको बीन रही हो, एकत्रित कर रही हो। उसे लगता है कि जो लज्जा है वो उसकी स्वतंत्रता के जो फूल खिले हुए हैं या स्वतंत्रता रूपी जो फूल हैं उनको लगातार तोड़ रही है, अर्थात उसकी स्वतंत्रता को परवशता में, पराधीनता में बदल रही है। तो कहने का भाव क्या है कि लज्जा के कारण श्रद्धा अपनी इच्छाएँ पूरी नहीं कर पाती, क्योंकि उसका स्वभाव अब कैसा हो गया है, संकोच पूर्ण हो गया है या संकोची हो गया है। वो अपने मन पर एक ऐसा लज्जा के कारण संयम स्थापित कर दिया है जिससे वो खुलकर ना तो बात कर सकती है, ना ही अपनी इच्छाओं की अभिव्यक्ति कर सकती है। संध्या की लाली में हंसती उसका ही आश्रय लेती सी, छाया प्रतिमा गुनगुना उठी श्रद्धा का उत्तर देती सी। संध्या की लाली यानी साय के समय जो लज्जा नामक मनोभाव है उसके यहाँ पर मानवीकरण किया गया है। और जब श्रद्धा की ये बातें सुनती है उसी समय संध्याकालीन लालिमा में हंसती हुई तथा उसका आश्रय लेती हुई लज्जा की अज्ञात छाया मूर्ति क्या करती है, आश्रय लेती हुई यानी उस लालिमा का आश्रय लेती हुई छाया प्रतिमा, छाया मूर्ति कुछ गुना गुनगुना उठती है। छाया प्रतिमा यानी छाया की प्रतिमूर्ति कौन है, स्वयं लज्जा है। श्रद्धा का उत्तर देती थी और उस समय ऐसे लगता है कि मानो वो श्रद्धा के प्रश्नों का उत्तर देने जा रही हो। तो कवि के कहने का भाव क्या है कि लज्जा की छाया मूर्ति कुछ हंसती हुई सी प्रतीत होती है और उसी हँसी के माध्यम से और ये कौन सा समय है? संध्या की लालिमा का समय है, जब साँझ ढल रही है, चारों ओर लालिमा आकाश में फैली हुई है। ऐसे में ऐसे लगता है कि लज्जा हंस रही है और उसी लालिमा का आश्रय लेकर वो हंस रही है। और हँसी के साथ जैसे कुछ गुनगुना उठती है और वो गुना, गुनगुनाना कैसा लगता है? जैसे वो श्रद्धा के प्रश्नों का उत्तर देने का प्रयास कर रही है या उत्तर देने लगी है। तो यहाँ पर माधुर्य गुण के साथ अगर देखें तो बिंब, जो दृश्य बिंब है उसकी बहुत ही सुंदर योजना की गई है। देखिए कितना सुंदर दृश्य उत्पन्न हो रहा है, चारों ओर संध्या की लालिमा है और लज्जा का जो मानवीकरण किया गया है बहुत ही सुंदर तरीके से यहाँ पर कवि ने अभिव्यक्ति की है। तो उम्मीद करती हूँ कि ये व्याख्या आपको बहुत अच्छे से समझ में आ रही है। इसी तरह चैनल से जुड़े रहें, कमेंट करें, लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। आपके कमेंट और आपका लाइक एक डोज का काम करता है, तो आप इसी तरह चैनल से जुड़कर जो व्याख्या है हमारी उसका आनंद लेते रहें। बहुत बहुत धन्यवाद।